हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का today exam review YouTube channel पे। तो देखिए दोस्तों, Army Ordnance Corp में tradesman and fireman के लिए बम्पर वैकेंसी निकल चुकी है 2023 में। सत्रह सौ तिरानवे पद पर केवल दसवीं पास के लिए बम्पर भर्ती रहेगी, जिसके फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो चुके हैं। छः फरवरी से लेकर छब्बीस फरवरी तक आपके फॉर्म फिलअप किए जाएंगे। तो जो दसवीं पास कैंडिडेट्स हैं उनके लिए सुनहरा मौका है। इस वीडियो में AOC tradesman and fireman 2023 के लिए previous year question paper cover करेंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के ये प्रश्न घोल कर पी जाओ, अति महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर इस वीडियो में हम देखेंगे। हंड्रेड परसेंट गारंटी है यही प्रश्न छपेगा AOC tradesman and fireman परीक्षा 2023 में। तो जो भी साथी फॉर्म फिलअप करने वाले हैं सभी साथी वीडियो में ध्यान से एंड तक बने रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करें उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिएगा और सभी दोस्तों के बीच वीडियो को शेयर भी जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, who is the first law maker, प्रथम विधि निर्माता कौन है? देखिए दोस्तों बात करते हैं अपने प्रथम विधि निर्माता की, तो ये है Manu. Right answer for this question option number A रहेगा। देखिए दोस्तों वीडियो में कराए गए सभी क्वेश्चन बायलैंग्वेज रहेंगे, हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में। तो जो भी सूटेबल लैंग्वेज आपको पता है उस लैंग्वेज में अपने क्वेश्चन को रीड कीजिए और साथ साथ कमेंट बॉक्स में हमें अपना राइट आंसर भी बताइए। सेकंड क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, नागानंद का रचनाकार कौन था? Who was the creator of Naganand. देखिए दोस्तों नागानंद के जो रचनाकार थे वो कौन थे? तो ये थे Harshvardhan. Second number option will be the right answer. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में पूछा गया कि किसने इक्तादारी प्रथा चलाई थी? Who carried out the iqtadari system. देखिए दोस्तों जो इक्तादारी प्रथा है ये चलाई गई थी किसके द्वारा? तो ये चलाई गई थी इल्तुतमिश के द्वारा। सी नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि खारे जल की झील वान झील कहाँ स्थित है? Where is the salt water lake Van lake located. देखिए दोस्तों जो खारे जल की झील है वान झील, ये आपके तुर्की में स्थित है। इस क्वेश्चन का right answer option number D रहेगा। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है संविधान सभा के प्रारूप समिति में सदस्यों की संख्या कितनी थी? What was the number of members in the drafting committee of constitution assembly. तो संविधान सभा के प्रारूप समिति में सदस्यों की जो संख्या थी वो कितनी थी? तो ये आपके सात थी। Right answer option number B रहेगा। देखिए दोस्तों अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, शेयर नहीं किया तो सभी दोस्तों भी शेयर जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके पास वाले नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा ताकि इस चैनल से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए।
नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है बर्मा को प्राचीन भारत में क्या कहा जाता था? What was Burma called in ancient India? तो बर्मा को प्राचीन भारत में गोल्ड लैंड यानी कि स्वर्ण भूमि के नाम से जाना जाता था। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि सूर्य के चारों ओर घूमने वाले पिंड क्या कहलाते हैं? What are the objects that revolve around the sun? तो इन्हें क्या कहा जाता है? तो इन्हें प्लानेट्स यानी कि ग्रह कहा जाता है। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा एक आग्नेय शैल का उदाहरण है? Which of the following is an example of आग्नेय शैल? तो आग्नेय शैल के उदाहरण की अपनी बात करें तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, जो ग्रेनाइट है वो आपके आग्नेय शैल का एक उदाहरण है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है किसे प्रकृति का सुरक्षा वाल्व कहा जाता है? What is called the safety valve of nature? तो प्रकृति का जो सुरक्षा वाल्व है ये कहा जाता है ऑप्शन नंबर बी वॉल्केनो यानी कि ज्वालामुखी को। अगले क्वेश्चन में पूछा गया कि विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी से संबंधित है? Victoria waterfall is related to which river? देखिए दोस्तों बात करते हैं विक्टोरिया वाटरफॉल की, तो ये रिलेटेड है जाम्बेजी रिवर से। Correct answer option number D रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन एक मरुस्थल नहीं है? Which one of the following is not a desert? तो इनमें से कौन सा एक मरुस्थल नहीं है? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए थारू। ठीक है, ये क्या है? मरुस्थल नहीं है। कालाहारी, सहारा, गोबी ये क्या है? मरुस्थल के उदाहरण हैं। अगले क्वेश्चन में पूछा गया अमीर खुसरो किस शासक के दरबारी कवि थे? Amir Khusro was the court poet of which ruler? तो अमीर खुसरो जो दरबारी कवि थे ये थे अलाउद्दीन खिलजी के। Option number B will be the right answer. अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कथक कहाँ की नृत्य शैली है? Where is Kathak dance style? देखिए दोस्तों बात करते हैं कथक की, तो कथक जो है वो आपके नॉर्थ इंडिया यानी कि उत्तरी भारत की क्या एक नृत्य शैली है। Right answer option number D रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्ल मार्क्स द्वारा लिखी पुस्तक दास कैपिटल कब प्रकाशित हुई थी? When was the book Das Kapital written by Karl Marx published? तो कार्ल मार्क्स के द्वारा जो लिखी गई पुस्तक है दास कैपिटल, ये पब्लिश हुई थी 1867 में। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है बद्रीनाथ धाम कहाँ अवस्थित है? Where is Badrinath Dham located? देखिए दोस्तों जो बद्रीनाथ धाम है ये आपके उत्तराखंड में स्थित है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है ल्यूमेन किसका मात्रक है? वूज यूनिट इज ल्यूमेन. देखिए दोस्तों बात करते हैं ल्यूमेन की, तो ल्यूमेन लाइट फ्लक्स यानी कि ज्योति फ्लक्स का क्या है, मात्रक है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है किस तापमान पर जल का घनत्व अधिकतम होता है? At what temperature is the density of water maximum. तो ये जो मैक्सिमम होती है वो 4 डिग्री सेंटीग्रेड पे होती है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है जिस ताप पर कोई ठोस पदार्थ ऊष्मा पाकर द्रव में बदलता है क्या कहलाता है? The temperature at which a solid material converts heat into liquid is called. तो इसे क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है गलनांक यानी कि मेल्टिंग पॉइंट। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है ध्वनि का प्रभाव मानव के कान में कितने समय तक रहता है? How long does the effects of sound last in the human ear. तो ये रहता है option number B one by ten second तक। ठीक है, अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है जिसे कहते हैं light is made up of small particles called. तो इन्हें क्या कहा जाता है? तो इन्हें फोटोन कहा जाता है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है 100 साल का युद्ध किन के बीच लड़ा गया? Between whom was the hundred years war fought. तो ये लड़ा गया था आपके किनके किनके मध्य में? तो ये लड़ा गया था फ्रांस और इंग्लैंड के मध्य में। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है एक नॉटिकल मील बराबर होती है, वन नॉटिकल मील इक्वल्स। तो एक जो नॉटिकल मील है ये 1.85 किलोमीटर के बराबर होती है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है approximately what is the pH value of milk. तो दूध का पीएच मान लगभग कितना होता है? तो ये 6.4 के लगभग होता है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है आधुनिक आवर्त नियम का प्रतिपादन किसने किया? Who propounded the modern periodic law. तो आधुनिक आवर्त नियम का जो प्रतिपादन है ये किया गया था मोजले के द्वारा। Correct answer option number D रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है लोहा प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, iron is found in plenty. तो लोहा जो प्रचुर मात्रा में पाया जाता है ये हरी सब्जियों में पाया जाता है, ग्रीन वेजिटेबल्स में पाया जाता है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है चीन की ग्रेट वॉल का निर्माण किसने करवाया था? वो built the great wall of China. तो ग्रेट वॉल ऑफ चाइना का जो निर्माण करवाया गया था वो किसके द्वारा करवाया गया था? तो ये करवाया गया था she Huang T के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है सिगरेट लाइटर में निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? देखिए दोस्तों जो सिगरेट लाइटर होता है उसमें ब्यूटेन नामक गैस जो है वो प्रयुक्त होती है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है किसे काली मौत कहते हैं? What is called black death. तो काली जो मौत है ये कहा जाता है प्लेग नामक बीमारी को। Correct answer option number B रहेगा इस क्वेश्चन का।
अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है गाजर किस विटामिन का समृद्ध होता है? Carrots are rich in which vitamin. देखिए दोस्तों, जो गाजर होती है उसमें सबसे ज़्यादा विटामिन ए की मात्रा पाई जाती है, ठीक है। तो विटामिन ए इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है पेसमेकर का संबंध किससे है? With whom is the pacemaker related. देखिए दोस्तों, जो पेसमेकर है ये रिलेटेड है हार्ट यानी कि हृदय से। Correct answer option number B रहेगा इस क्वेश्चन का। फाइनल क्वेश्चन कवर करते हैं इस वीडियो का, जो कि इस वीडियो का होमवर्क क्वेश्चन रहेगा, जिसका राइट आंसर आपको सभी साथियों को कमेंट बॉक्स में बताना है। वो is the originator of the principle of mutation, उत्परिवर्तन के सिद्धांत के जन्मदाता कौन है? तो उत्पर उत्परिवर्तन के सिद्धांत के जन्मदाता कौन है? चार ऑप्शन आपको गिवन है। अगर आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर पता है तो सभी साथी एक बार कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।